नमस्कार, मैं हूं संजय कुमार, आप सभी को स्वागत है। बताना चाहूंगा कि आंगनबाड़ी विभाग में जो सरकार ने वेतन में बढ़ोतरी किया है उस पर कई सारी प्रतिक्रिया आ रहा है। आंगनबाड़ी सेविका sahayika और आम जनता कई प्रतिक्रिया अपना दे रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट प्रतिक्रिया जो आ रहा है वो हम आपको बताना चाहेंगे। आंगनबाड़ी सेविका और sahayika ये कहती है कि अब जो है सरकार ने जो वेतन में बढ़ोतरी किया है तो अब आंगनबाड़ी विभाग में जो आईसीडीएस ऑफिस की जो ऑफिसर है, CDPO हुआ, डीपीओ हुआ और सुपरवाइजर हुआ, इन सभी का भी जो है कमीशन में बढ़ोतरी होगा। मैंने पूछा कि इसकी कमीशन में कौन बढ़ोतरी करेगा? उसने कहा कि ये सरकार की ही, की ही पूरी चाल है, इसमें सरकार की ही पूरी चाल है कि सरकार की जो ऑफिसर है वो अपनी कमीशन में बढ़ोतरी करेगा। जैसे कि पहले अगर तीन हजार रुपया लिया करते थे CDPO, अब जो है पैंतीस सौ रुपया लेगी। तो मैंने कहा कि इसका कारण क्या है? तो कहा कि ये कारण तो सरकार से समझना पड़ेगा। सरकार कुछ बढ़ोतरी नहीं करता है, सरकार तो बस हजार दो हजार रुपये बढ़ोतरी करता है, लेकिन ये जो हजार दो हजार कमीशन लेने वाले जो CDPO है तो पहले जो है कमीशन लेकर के अपनी व्यवसाय को जो है चलाते हैं। तो ये तो सरकार किसी भी तरीके से जो है इस पैसे को रिफंड ही ले लेते हैं। तो मैंने पूछा कि कैसे ले लेते हैं? तो कहा कि अब जो वेतन में बढ़ोतरी किया है तो CDPO या फिर डीपीओ या सुपरवाइजर अपनी कमीशन बढ़ाएगा। पहले वाउचर बनाने के नाम पर जो एलएस है सुपरवाइजर, वो एक हजार से लेकर के पंद्रह सौ रुपये तक लेते थे, अब जो है दो हजार रुपया वो लेगी। उसके बाद CDPO के बारे में बताया कि CDPO जो है पहले तीन हजार रुपये लिया करती थी, अब जो है पैंतीस सौ चार हजार रुपये लिया कर, करेगी। उसके बाद जहां पर वो चार हजार रुपया लेते थे अब वहां पैंतालीस सौ लेंगे, पाँच हजार देंगे। तो इस प्रकार से जो है कमीशन बढ़ेगा और कमीशन बढ़ने का पूरा सिलसिला जारी है। तो मैंने कहा ये रुकेगा कब? तो उसने कहा कि सरकार की अगर ऐसी रवैया रहा तो कमीशन रुकने का जो है नाम लेगा ही नहीं, लेकिन एक उपाय है जिससे कमीशन को रोका जा सकता है। मैंने जल्दीबाजी में पूछा कि ऐसी कौन सी बात है और कौन सी योजना है, कौन सी व्यवस्था है जो सरकार अगर लागू कर दे तो कमीशन लेना बंद हो जाएगा। सेविका sahayika ने बिना देरी लगाए हुए बताई कि अगर पोषाहार को अगर बंद कर दिया जाए तो फिर कमीशन जो है रुक सकता है। तो मैंने कहा कि पोषाहार तो बंद हो नहीं सकता है, क्योंकि अब छोटे-छोटे बच्चे हैं, अब छोटे-छोटे बच्चों को तो सेंटर पर भूख लगेगा ही, तो वो किस प्रकार से खाएगी। तो उसने कहा कि अगर सरकार अगर पोषाहार को बंद अगर नहीं करना चाहते हैं तो उसने ऐसा काम करे कि जो सामान है वही सामान गिरा दे। च-, जैसे चावल हुआ, दाल हुआ, आलू हुआ, ये सरकार डायरेक्ट सेंटर पर ही सबको जो है भिजवा दे, पैसे नहीं दे सेविका को।
और ये जब तक पैसे सेविका के द्वारा मिलता रहेगा तब तक जो है ये कमीशन की जो सिलसिला है वो चलता रहेगा। तो मैंने पूछा क्या ऐसा संभव है? तो कहा कि बिल्कुल संभव है। अगर सरकार अगर डायरेक्ट अगर सेंटर पर वो भेजवा देता है कि चावल और दाल और सब्जी, तो वहां तो बेहतर तरीके से जो है बना करके बच्चे को खिलाया जा सकता है। जितनी पोषाहार है वो अपने सरकार अपने अंदर में रह करके डेली उस पर भिजवा दिया करे। पोषाहार की जो तत्व है वो डायरेक्ट भिजवा दिया करे सेंटर पर। उसके बाद मैंने कहा कि अगर इसमें क्या दिक्कत आ रही है कि अगर पोषाहार आपके नाम पर मिल रहा है तो, तो कहा कि पोषाहार में तो जो बच्चे के नाम पर जो मिलता है वो तो मिलता ही है, लेकिन वो सेविका के हाथों में आ जाता है, सेविका के अकाउंट में आता है और उसी में से जो है CDPO और सुपरवाइजर कमीशन के लिए परेशान करती है। तो मैंने कहा कि भाई अगर आपने ऊंचे अधिकारी से, ऊंचे अधिकारी के पास क्यों नहीं कंप्लेन किया आप लोगों ने? तो कहा कि कौन से अधिकारी, जिला में जो अधिकारी बैठता है, जो डीपीओ है, वो तो खुद कमीशन की मांग करता है। अगर CDPO अगर उसको रिश्वत अगर नहीं पहुंचाता है तो फिर जो है दूसरे प्रखंड के CDPO को वहां भेज दिया जाता है। मतलब इस प्रखंड के CDPO को उस प्रखंड में और उस प्रखंड के CDPO को इस प्रखंड में, और इस प्रकार से पूरी मामला जो है कमीशन खोरी का जो है बना हुआ रहता है। तो मैंने कई सारे सवाल किया, तो मैंने उसके बाद जो है कहा कि इसमें आप लोग मुख्यमंत्री के पास क्यों नहीं कंप्लेन करती? कहा था कि मुख्यमंत्री को भी तो कमीशन जाता है। अब 10 लाख रुपए पर मंथ घोटाला हो रहा है, तो सेविका का कहना है कि 10 लाख रुपए पर मंथ जो CDPO घोटाला करती है <clears throat> तो वो दस हजार रुपये तो सिर्फ खुद को नहीं रखती है ना, वहां के जो है विधायक को, एमपी को, प्रमुख को, उसके बाद बीडीओ को, सीओ को, जिला में जो डीपीओ है उसको, मुख्यमंत्री तक को कमीशन भेजते हैं। तो मैंने कहा कि ये फिर आप लोग धरना प्रदर्शन कीजिए। मान लीजिए कि अगर एक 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 प्रखंड में अगर तीन सौ अगर सेविका sahayika है, तीन सौ सेविका और तीन सौ sahayika, तीन सौ सेविका है और तीन सौ sahayika है, तो फिर धरना प्रदर्शन आप लोग क्यों नहीं करती? तो कहा कि अगर आज धरना प्रदर्शन कर दे तो कल से सेंटर की जांच होना शुरू हो जाएगा। अब सेंटर पर जब जांच होना जब शुरू होगा तो एक एक बच्चे को जो है खंगाल दिया जाएगा, कहीं ना कहीं गलती ढूंढ लेगा ही वो।
अब जो गलती हम लोगों ने नहीं करेंगे वो गलती तो कहीं से न कहीं से वो ढूंढ करके जबरदस्ती चयन मुक्ति करके उसको जो है हटाने की कोशिश करेगा। तो मैंने बहुत सारे चीजों पर पहल किया, बहुत सारे चीजों पर मैंने बताया कि आखिर ये मामला कैसे सॉल्व होगा। तो सीधा वो कहती है कि पोषाहार को बंद कर दे या सरकार जो है कहीं ना कहीं उस व्यवस्था को जो है लागू करे, ताकि इस प्रकार के मेंटलिटी वाले जो ऑफिसर है, रिश्वत लेने वाले जो ऑफिसर है, वो अपनी रिश्वत में जो है बंद कर दे या फिर रिश्वत ले ही नहीं, या फिर CDPO के ऊपर ही छोड़ दिया जाए ये सारा काम कि CDPO ही अपना खाना खिलाए, CDPO ही बच्चे को नाश्ता कराए, CDPO ही हर चीज की व्यवस्था करे। तो इन सब चीजों पर जो है बातें हो सकता है, लेकिन क्या हो सकता है, मैंने ये सीतामढ़ी परिहार प्रखंड के मामला आपके सामने रखा है। वहां के कई सारे सेविका sahayika ने फोन करके बताया कि अगर CDPO को कमीशन अगर नहीं मिलता है तो वो पैदल भी चलाते हैं घर पे और घर पे आकर के कमीशन मांग करते हैं। बताइए कौन सा जो है ऑफिसर है और अपनी गरिमा को कहाँ रख दिया पता नहीं चल रहा है। कहता है कि वो सरकारी गाड़ी से आए चाहे नहीं आए, पैदल भी जो है घर पे आकर के कमीशन लेकर के चली जाती है। अगर एक रोज अगर कमीशन लेट हो जाए तो पूरी बवाल खड़ा कर देता है। तो इस प्रकार की मेंटेलिटी है, जब तक इस प्रकार के रवैया में सुधार नहीं करेगा तब तक समझ में नहीं आएगा। चलिए आगे की ओर।